आजेऊं केटलीक वातो हिंदी भार्षामा करीश अने केटलीक आपड़ा गुजराती मा गुजरात के मुख्यमंत्री स्रिमान विजयरुपाणी जी केंद्र मैं मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान मंसुख भाई गुजरात सरकार के सभी उपस्तित मंत्री गान गुजरात प्रदेश भारती जरता पार्टी के अध्यक्ष श्रिमान जीतु भाई यहां उपस्तित विशाल संग्या में पधारे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों आप सबको दिपावली और नवीन वर्ष की सुबकामराओं के साथ अभी अभी हम लोगों ने भाई दूच का त्योहार मनाया लाब पंचमी के त्योहार का इंतजार कर रहे हैं और नए संकल्प के साथ नए भारत नए गुजरात के निर्मान की दिशा में आज एक अनमोल उपहार गोगा की धर्ती से पूरे हिंदुस्तान को मिल रहा है आज गोगा दहे के बीच रोरो फेरी सर्वीस का प्रशम चरण का सुभारम किया जा रहा है यह भारत में अपनी तरह का पहला प्रोजेक्ट है तो यही बक्षीन पुर्वे एशिया का भी यह इतना बड़ा पहला प्रोजेक्ट है मैं गुजरात के लोगों को यहां की सरकार को छेसो पचास करोड रुपियों का यह प्रोजेक्ट अनेक आधुनिक तक्निक के साथ परिपूर्ण करने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं इस प्रोजेक्ट के सुरुवात के साथ साड़े छे करोड गुजरातियों का एक बहुत बड़ा सपना पूरा हुआ है बाई यो बेनो उँझारे निशानमा भणतो थो ने तेरह अमार तेया निशानमा एक पद्ध दिये थी रोजे रोजना जे समाचार होए ये बाढ़को ये ब्लेक बोड़ पर तेयां लखवाना होई चोग थी अने जारे एसेमली होए तेरे एक विद्यार्थेनों जेनों होए एने समाचार वांच मारा होए बचपण मा निशानमा एक वक्ते सांबलेलू और ये वक्ते मोटे बागे बढ़वंत्राय मेता मुख्यमंत्री ये शुए सांबलेलू के गुजरात मा गोगोवा दहेज रोड़ो फेरी स्थरिवा ने छे उँझारे निशानमा भणतो तो त्यारे हांबलेलू के गुजरात मा गोगा दहेज रोड़ो फेरी शर्वी स्वरू थावानी चे आतली बदी सरकारों आवी ने गई बामन गर्मा दिये बदा अडी खम नेता वावी ने गया पन सारा काम बदा मारा नसीब मर लखाये लाजे अभी इस मन से मुझे सर्वोत्तम डेरी के केटल फिल प्रांट के उद्गार्ण करने का भी आउसर मिला है आ डेरी उद्ध्योक आपने जानीने आगात्त से गुजरात मा भुदकार मा एवी सरकारती के जैने कच्छ काठिया वाड मा डेरी न बने एवा उंधा नियमों बनाया था अमें आवी ने नियमों ने बढ़लया एना कारणे आजे कच्छ ने सवराट्र ना जिल्ले जिल्ले डेरियों थाई क्या 3 लाख लीटर दू क्या 4 लाख लीटर दू क्या 11 लाख लीटर दू अईना पशू पालकोंने अईना खेडूतोंने दूदना पूरा पैसा मलवा माड़या अने खेती मा कोई दी मुसीबत आवे तो दूदना बरोसे बार मीना निकड़ी जाए एक कामा डेरी ना विकास्ती थयू आजे लगबक 65 करोड रुप्याना खर्चे भावनगर मा सर्वोत्तम डेरी द्वारा पशू आहार माटे दो बैगिनानीक अभीगा मावे सरू थाई रहोजू पशू पानन एमाँ पशू आहार नू साउति भदारे मातवर उत्तम महो उत्तम प्रकार नी माव्वे थाए पशूतन अउत्तम उत्तम प्रकार नोrum पशू कामा नरे थो आप्रा देश मांचे मुसीब्ध ने बार काडी शक्तिए मुसिबत सुचे दुनिया मा सवती बदारे पशु आपनी पासे परन्तु प्रती पशु जे दुजुनू उत्पादन छे ए दुनिया मा खुब ओछु होए एवा देश मा आपनू नाम छे पशु आपनी संख्या ओची होए तेम छेता है दुजुनू उत्पादन बदारे होए तोज पशु पालगने पालवे तोज खेडूतने पालवे अने इतला माटे पशुनी मावज़त पशु माटे आहार ये अत्यन महत्परी बाबाच छे थोड़ा समय पहला हूं बढू चा कार्परेशन मां एक प्लांटनू ध्याणन करिए तो एमांती जे चीजों उत्पादित थाई छे एक खांदान बनावा माटे काम आवे छे अना आजे बावनगर नी धर्ति परावी ने सर्वोत्तन देरी द्वारा पांचट करोडना खर्चे पशु आहार माटे पशु खा कामना प्लाटपू जो आ उत्तम आहार मरस्वे एमने एना कारणे एमनी रोग सामेनी प्रतिकार शक्ति बच्छे दूदुनू उत्पादन बच्छे अने प्रमानमा खेडूतना गरमा पान बे पांदले जिन्दगी जिब्बानों आउसर आउसे उभाई महेंद्र आने अम मेरे प्यारे भाईया भनों एक विबात का विशय है क्या मनुष्य जातने सबसे पहले तैरना सिखा था कि पहिया बनाने का सिखा था कोई तैय नहीं कर पाता था कि पहले पहिया बना कि पहले इंसान तैरना सिखा लेकिन ये सही है कि मानव जात सदियों से तैर कर ना उसे नदी पार करना उसने हमेशा सरल माना आसान माना गुजरात के तो हजारों साल का सामुद्रिक यात्रा का इतिहात रहा है नाव बंती यहां थी नाव लेकर दुनिया में जाने की यहां लोगों की परंपरा थी लोथल 84 देशों के जंडे यहां पर फैरते थे वलभी युनिवर्सिटी सत्रह सो साल पहले अनेक देशों के बच्चे हमारे यहां वलभी में पढ़ते थे लेकिन पताने क्या हुआ सब कुछ इतिहास की तरह नीचे जमीन में दब गया वो भी तो एक जमाना था लंकानी लाड़ी ने गोगानो वर्ण क्या जाहो जलाली होगी घोगा की आम तोर पर लंकानी लाड़ी ने गोगानो वर्ण एवु कहवात वतो भाईयो भहनो आज का ये प्रोग्राइम आज का ये प्राराम गोगा भावनगा और गुजरात के समुद्र तटके वो पुराने भव्य दिवसों को वापिस लाने का आउसर है गोगा दहज के बीच से फेरी सर्मीश सवराश्ट और दक्षिन गुजरात के करोड़ों लोगों की जिंदी को ना सिर्फ आसान बनाएगी बल्कि उन्हें और नीकट ले आएगी जिस सिफर में साथ आठ घंटे लगते थे वो सफर एक सबा घंटे में पूरा किया जा सकेगा हमारिया कहा जाता है सबसे मुल्यवान चीज समय होता है ताइमीज मनी ये कहा जाता है आज दुनिया में कोई 24 घंटे के 25 घंटे नहीं कर सकता है लेकिन ये भारत सरकार और गुजरात सरकार है कि आपके 24 घंटों में से एक घंटे की सपर करके साथ घंटे की सौगात दे सकता है एक स्टड़ी कहती है कि सामान को ले जाने में अगर सड़क के रास्ते देड़ रुपिया का खर्ज होता है तो उतना ही सामान ले जाने के रिए रेल के जरिये एक रुपिया लगता है लेकिन वो ही सामान अगर हम जल मार्ट से ले जाएं तो सिरब 20-25 पैसे में ले जा सकते हैं आप सोच सकते हैं कि आपना कितना समय बचने जा रहा है देश का कितना पेट्रोल डीजर बचने वाला है वरना लाखों लीटर इंधन तो जब ट्राफिक जाम हो जाता है वही पर बरबाद हो जाता है भाई और बहनों सवरास्त और दक्षिंड गुजरात के बीच हर रोच लगबग 12,000 लोग यात्रा करते हैं 5000 से जादा गाडिया हर रोच इन दोग शेत्रों को कनेक करने के लिए सडकों पर दोड़ती है जब यही कनेक्टिविटी सडक के बजाए समंदर से होगी तो 307 किलोमेटर की दूरी 31 किलोमेटर में बदल जाएगी एक फेरी अपने साथ 500 से ज़्यादा लोग 100 के लगबग कारें 100 के करीब ट्रकें वे अपने साथ लेकर के जा सकती है साथ जब ट्रैफिक का बड़ा हिस्सा इस फेरी सर्विस पर निर्वर हो जाएगा या जब अपनी अपनी गाडियां इधर से उदर ले जाएंगे तो इसका प्रभाव दिल्ली और मुंबई को कनेक्ट करने वाले रास्तों पर भी पढ़ने वाला है गुजरात के सबसे ज़्यादा आउद्यों की करने वाले छेत्र जैसे दहेज बडोद्रा और उसके पांसकास के मारगों पर गाडियों की संख्या कम होगी गाडियों की रप्तार बढ़ेगी और तेजी यहां के पूरे एकानामिक सिस्टिम को तॉप गेर में ले जाएगी रहिए हम पुरानी अप्रोच के साथ नए नतीजे प्राप्त नहीं कर सकते हैं नहीं पुरानी सोच के साथ नय प्रयोग किये जा सकते हैं गोगा दहेट पेरी सर्वीश इसका भी बहुत बड़ा उदारण है मैं जब मुख्यमंत्री बना और खोज खबर ली इस पर चर्चा की तो कई दसकों से हो गड़ रहे थे लेकिन यह योजना पता नहीं किस कौने में पड़ी थी और जब मैं इस पर जाने लगा आगे बढ़ने लगा मेरे आने के बाद मैं चाहता था तुरंट शुरू हो आप हैरान हो जाएंगे सरकार ने ऐसी स्ट्रक्श्रल गलतियां की थी कि कभी रोरो फेरी सर्वी हो ही नहीं सकती है पुराने जमाने में क्या काम किया था इन्होंने समझ से यह थी कि जिसे फेरी चलानी थी उसी से आग्रह किया जाता था कि तुम भी टर्मिनल बनाओ क्या मुझे बताईए रोड के उपर कोई बस दोडाता है तो बस वाले को हम कहते हैं कि तुम रोड बनाओ बस वाले को कहते हैं कि बस ट्रेशन बनाओ एरपोर्ट पर विमान आता है कि हम विमान वाले को कहते हैं कि तुम एरपोर्ट बनाओ एरपोर्ट सरकार बनाती है बस्टेशन सरकार बनाती है रोल सरकार बनाती है उस पर दोड़ने के लिए प्राइवेट लोग व्यापार के लिए आते है रोलो सर्विस में उन्होंने कह दिया जेटी बनानी है उसका पॉट बनाना है आपको करना है तो करो यह समंदर का किनारा है यह पानी है आगे बढ़ो कौन बढ़ेगा भाई कि आखिर कर हमने नीतिया बढ़ ली कि पुरानी सरकारों के इस हैस्पर तो हमने बदल दिया है हमने तय किया कि फेरी सर्विस के लिए टर्मिनल बनाने का काम सरकार करेगी टर्मिनल बन जाने के बाद उसका संचालन और फ तलहाटी में जमीन मिट्टी भी बड़ी समझा होती है इस बज़य से फेरी को किनारे तक आने में दिक्कत होती है बदली हुई रणदीती के दहत सरकार ने ये भी तय किया कि मिट्टी निकालने के लिए पत्तर हटाने के लिए ड्रेजिंग का काम उसका काम भी सरकार कि इस सर्विस के बाद प्राइवेट एजनसी को जो लाब होगा उसमें सरकार की भी भागीदारी होगी यह नई रणदीती सफल रही और आज इसी का प्रणाम है कि गोगा दहेच के बीच रो रो फेरी सर्विस प्रारम हो रही है 2012 में मैं आया था इसका सिलान्याद मैंने किया था लेकिन तब समंदर में कुछ काम करना आए तो हम जड़ा भारत सरकार पर डिपेंड़नेट रहते थे और भारत सरकार में ऐसे लोग बैठे थे उस समय जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था वापी से लेकर के कचके मांडवी तक गुजरात के समुद्री तड़ पर विकास पर पूरा प्रतिबन लगा दिया गया था हमाने इंडरस्ट्रीज को परियावरान के नाम पर ताले लगाने की दमकिया दी गई थी मैं जानता हूं कितरी कठी लाईयों से हमने गुजरात को आगे बढ़ाने में सफलता पाई थी लेकिन जब दिल्ली में आप समने मुझे सेवा करने का मोका दिया एक के बाद एक समस आए सुलत्ती गई और आज रोरो फेरी सर्वीस का लोकारपन करने का प्रथम चरण का और यह प्रोजेक्ट कठीन था वरुन देव भी हमारी परिक्षा लेते रहे लेकिन इत्याद गवाह है जब सेतु के निर्मान में किसी तरह की बादा आई तो समुद्र मंथन में से ही अमरुद भी निकल के आया था साथियों आज हमें वरुन देव के आशिरवात से यह अमरत मिला है जो जल से तुमिला है मैं सीज जुका करके यह कामना करता हूं कि वरुन देव का अशिरवात हमेशा की तरह गुजरात के लोगों के साथ रहे और आज हम जब यह रोरो फेर सर्विस का प्रारम कर रहेते तब मैं वीर मोखड़ाजी दादा को भी नमन करता हूं और जैसे मेरे मच्वारे भाई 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 वीर मोखड़ाजी दादा को नर्यल चड़ा करके आगे बढ़ते हैं मैं भी उनकी परंप्रा का तो आपको बता दें कि गुजरात के गोगा से प्रधानमंत्री नर्यल मोदी जनता को संभूदित कर रहे थे 615 करोड की ये फेरी सिवा प्रोजेक्ट जिसकी प्रत्रम चरण की शिरुवात हो गई है प्रधानमंत्री ने आज भाबनात्मक अपील करते हुए कहा कि देश का सारा काम मेरे हिस्से है और मुझे बहुत सारे काम करने हैं इस परियोजना से जुड़े हैं वे सब के सब बधाई के पांत्र है भाई योर बेहनों गुजरात में देश के सबसे बड़ा सी फ्रंट उपलब्द है सोला सो किलोमेटर से भी जादा हमारा समुद्री तठ है सैंकड़ो वर्षों से गुजरात अपने शक्ति और सामर्त से पूरी दुनिया का ध्यान अपनी और खीचता रहा है लोथल पॉर्ट से निकली जानकारियां आज भी बड़े-बड़े मरीन एक्षपर्स को अचम्बित करती है जी जगर पर हम सभी उपस्तित हैं बहाँ पर सैंकड़ो वर्षों से दुनिया के अलग-अलग देशों से जहाज आते रहे हैं इस सम्रुद्ध विरासत को समझते हुए देखते हुए मैं उसी समय से गुजरात में पॉर्ट लेट डेवलप्मेंट की बात कर रहा हूँ जब आपने मुझे मुझे मुख्यमंत्री के पत पर बिठाया था इसी को ध्यान में रखते हुए हमने गुजरात के कोस्टल इलाके में इंफ्रास्टर्चर और डेवलप्मेंट के दूसरे प्रोजेक्टों पर विशेश ध्यान दिया हमने सिप बिल्डिंग इसकी नई पॉलिसी बनाई शिप बिल्डिंग पार्क बनाए स्पेशल एकॉनमिक जोंस में छोटे पॉट्स को बढ़ावा दिया जाए शिप ब्रेकिंग के नियमों में भी बड़े बढ़लाव किये गए सरकार ने स्पेशलाइट टर्मिलंस के निर्बान पर भी विशेश जोर लगाया जैसे दहेज में सॉलिड कार्गो केमिका तो प्रधानवन्ति नेरिद मोदी घोगा में संबोधित कर रहे हैं हम दोबारा आपको दिखाएंगे लेकिन पहले देख ले तेंसोर खियां गुजरात के घोगा पहुँचे पियम मोदी जल्सभा को कर रहे हैं संबोधित रोरो फेरी सिवाग का किया शुवारम बुद्रेरखन के दोरे पर सीम योगी हमिरपूर को दी 188 करोड की सौकात कुछी देर में महोबा के लिए होंगे रवाना किदारनात्म अबनिर्मान के मुद्य पर भी सियासत उद्राखन कॉंग्रिस का सरकार पर निशाना कहा हमारी योजनाओं के बज़ए कोई ठोस्त योजना लाई सरकार मैनपूरी में सामने आया दहेच हत्या का मामला पती को पतनी ने उतारा मौत के घाट पुलिस ने मामला किया दर्च आरोपी पती फरार बॉलिवूर के मशूर वर्सेटाइल एक्टर कादर खान का जंदी नाच तीन सो से ज़्यादा फिल्मों में किया आधिने कॉमेटी और विलिन की भूंका में बनाई पहचान और चलिए फिर से हम लिए चलते हैं आपको घोगा जहां प्रधानमंती नरेद्र मोदी सभा को संभूधित कर रहें अपना स्थानिक जवानियां उने तयार करी ने ट्रेंड करी ने आम ने हमारोजगार मने और प्रवंध कर्वानों नखिय कर precisely उनकी सिक्षा, स्वास, पीने के पानी, बिजले के साथ यह मने कोस्ट्रल सोशल सिकूरिटी का भी पूरा इंफा सेक्टर तयार किया है। अभी हाली में जपान के प्रधान मंत्री आये थे। उस समय हमने जपान के साथ सिपिंग सेक्टर को ले करके एक महत्वा पूर्ट समझोता किया। इस समझोते के तहट जपान सरकार और वहां की एक वित्तिय संस्ता जाइका अलंग शिप्यार में अप्ग्रेडेशन के लिए उसके मॉर्डेराइशन के लिए हमें वित्तिय सयोग देंगे हमें दंद देंगे इसके लिए वो तैयार हुए है। आपने त्या अलंग नी चर्ता गणी थेए। पैना विकास माटे त्याना मद्दूरनी स्थिती और परियावरन नामे आखा आपना उद्ध्योग पर तोफान आवितु। अब बद्धा माथी बाहर काड़ी ने ये दुनिया मा अधूनिक मा अधूनिक बने एना माटे जापान पासे करार करी ने त्याथी धन लावी ने अहीने आखाय अलंग ना अने शिप ब्रेकिंग ना बदा प्रोजेक्ट ने बदा ने अधूनिक बना वने दिस हमां काम कर साथियों सरकार भावनगर से अलंग सोश्या सीप राइसिंग याड रिसाइकलिंग याड तक के लिए एक आल्टरनेटिव रोड भी उस पर भी काम कर रही है एसिया के सबसे बड़े सीप रिसाइकलिंग याड में 15 से 25,000 कर्मचारी 15 से 25,000 कर्मचारी काम करते हैं अलंग सोश्या सीप रिसाइकलिंग याड वावनगर से करीब 50 किलोमेटर दूर है अभी जो रूट उस पर ट्राफिक जाम की कितनी दिक्कत है किया है मुझे लगता है वो मुझे बताने की ज़रूत नहीं है और इसलिए सरकार ने तै किया है अलंग सीप रैसिंग लियार और महुवा पिपावाव जाबराबाद वेरावल को जोडने वाला जो एक वहिकल्पिक रूट है उसे चौड़ा किया जाएगा अपग्रेड किया जाएगा पविश में अलंग यार की चमता भी बढ़ने जा रही है और उसे देखते हुए भी सड़क का आधुनिक करन आवशक हो गया है इस रूट से गोगा दहेद फेरी सर्विस के लिए आ रही गाड़ियों को भी फाइदा होने वाला है साथियों सरकार के लगातार प्रयास का नतीजा है कि गुजरात के कोस्टल बेल्ट का आज इतनी तेजी से विकसा विकास हो रहा है आज गुजरात पूरे देश में छोटे पॉट्स के जरिये होने वाले कुल कारगों की आवाजाही का 32 प्रतीशत अकेला गुजरात हैंडल करता है यानि एक तिहाई गुजरात में होता है इतना ही नहीं इस काम में पिछला 15 वर्सों में चार गुणा बढ़ोती हुई है मुझे उमीद है कि जिस तरह पिछले 15 साल में गुजरात ने अपनी पॉट्स की जमता को भी चार गुणा बढ़ाया है कारगों हैंडलिंग की रप्तार भी और तेज होगी भाई और बहनों गुजरात समुद्री मार की दृश्टी से बहुत ही स्ट्रेजिक लोकेशन पर है यहां से दुनिया के किसी भी भूभाग तक समुद्री मार से पहुंचना बहुती आसान और सस्ता और सरल रास्ता है हमें गुजरात की शक्ति का भरपूर फायदा उठाना चाहिए गुजरात का मैरिटाइम डेवलप्मेंट भी पूरे देश के लिए एक मोडेल है मुझे उमीद है कि रोरो फैरी सर्वीस का पूरे प्रोजेक्ट भी दूसरे राज्यों के लिए भी एक मोडेल प्रोजेक्ट की तरह काम करेगा हमने जिस तरह बर्सों की महनत बात इस तरह के प्रोजेक्ट में आने वाली दिक्कोतों को समझा है उन्हें दूर किया है वो दिक्कतें कम से कम इस प्रोजेक्ट को दोहराने वाले राज्यों को कभी नहीं आएगी इस फेरी सर्वीश से पूरे छेत्र में सामाजिक आर्थिक विकास का एक नया दौर शुरू होगा रोजगार के हजारों नये अवसर बनेंगे कोस्ट्रल सिपिंग और कोस्ट्रल टूरिजम का भी नया अध्याय आरम होगा आने वाले दिनों में जब दिल्ली और मुंबई के बीच डेडिकेटेर फ्रेट कोरिडोर बन जाएगा और साथ ही निल्ली मुंबई इंडर्स्ट्रल कोरिडोर का काम पुरा हो जाएगा तो इस सर्वी समेत गुजरात से जुड़े समुद्री मार का महत्वा भी कई गुना बढ़ जाएगा यह प्रोजेक्ट अम्दाबाद और भावनगर के बीच के इलाकों में आउद्योगी की विकास को तेज करने के लिए बनाये गए दोलेरा स्पेशल इन्वेस्टमेंट रिजिन को भी एक नई मजबूती देने वाला है दोलेरा ऐसा यार बारती नहीं विश्व के नक्से पर विक्सीद होने वाला यह सबसे बड़ा अउद्यों की कैंदर होने वाला है इससे लाखों लोगों के लिए रोजगार के नए आउसर बनेंगे गुजरास सरकार के प्रयास से दोलेरा में इन्फास्ट्रक्टर से जुड़े काम तेज गती से आगे बढ़ रहे हैं कुछी वर्षों में दोलेरा पुरी दुनिया में अपनी धात जमाएगा और उसमें एक ही भूमी का गोगा दहेज फेरी सर्वीश का भी योगदान होगा साथ यो पविश्ट में हम इस फेरी सर्वीश को यह सिर्फ गोगा दहेज तक रुकने वाला नहीं है पविश्ट में इस फेरी सर्वीश को हम हजीरा पीपावाव जाफराबाद दमन दीव इन सभी जगल पर जोडने की दिशा में आगे बढ़ने वाले हैं मुझे बताया गया है कि सरकार की तयारी आने वालों वर्षों में इस फेरी सर्वीश को सूरत से आगे हजीरा और फिर मुंबई तक ले जाने के लिए भी चल रही है कचकी खाड़ी में भी इसी तरह का प्रोजेट शुरू किये जाने की चर्चा अभी प्रात्विक सर पर चल रही है मुझे बताया गया है कि कचके वाई और जामनगर के रोजी बंदल के बीच ऐसी सेवा शुरू करने के लिए प्री फीजिबिलिटी रिपोर्ट आल्रेडी तैयार हो चुकी है इतना ही नहीं जब फेरी सर्विस का इस्तमाल बढ़ेगा तो तमाम उद्योगों को नर्दा नजी के माध्यम से भी कनेक किया जा सकता है साथियों भारत की विशाल समुद्री सिमा 7500 किलोमेटर लंबी है निवेस्टी बड़ी संभावनाओं से बड़ी हुई है मेरा मानना रहा है कि हमारे समुद्री तर्ट देश्टी प्रगती के गेटवे है बारत की समुद्री के प्रवेजद्वार हमारे बंदर होते हैं लेकिन बीते दसकों में केंद्री स्तर से इन पर कमी ध्यान दिया गया देश का शिपिंग और पॉर्ट सेक्टर भी लंबे समय तक उपेक्षित रहा इस सेक्टर को सुधारने के लिए उसे आधुनिक बनाने के लिए सरकार ने सागर माला कायरकम भी शुरू किया है हमारे हां कच्छ सवराष्ट हम्मेशा खाली थतु जाए लोकों अहीं दी हिजरत करता था कारण चु तो पीवाना पाणी नहीं अने खारा पाण दरियानी हवा खेती न थाए बागी काई न थाए रोजी रोटी न कमाए लोकों छोड़ता था बुद्कानमा दरियानी तागत जो समझा होत पाणी ना सामर्थ ने समझा होत को कच्छ सवराष्ट ना लोकों ने मोटा मोटा शहरों भाजेईने जुगी जोपणी बाद जिंदिगी जीवां बाटे मजबूर न थावू पड़ी होत आई योबहनों अमेजे पुपकर मुपाड़े उचे आखो कच्छ सवराष्ट नो दरिया किनारों दमदम तो करवानों आखा गुजरात मां आवनारा दिवसों मां दमदमाड के जोवां मढ़वानों चे तो सौथी बधारे आख कच्छ सवराष्ट ना दरिया किनारे आजनमाला परियोजना के तहट देश में मोजुदा पॉर्ट उसका मॉडनाइजेशन और नए पॉर्ट के डेवलेप्मेंट का काम किया जा रहा है सडक रेल मार्क, इंटर स्टेट वाटर वेश और कोस्ट्रल ट्रांस्पोर्ट को इंटीग्रेटर किया जा रहा है ये परियोजना कोस्ट्रल ट्रांस्पोर्ट के जरिये माल दुलाई को बढ़ाने में बहुत एहम भूमी का निभा रही है साथियो सरकार के प्रयोसाओं का ये नतीजा है कि पिछले तीन वर्षों में पोर्ट सेक्टर में बहुत बड़ा परिवर्तन आया है और अभी तक का सबसे जादा कैपिसिटी एडिशन पिछले दो या तीन वर्ष में हुआ है जो पोर्ट और सरकारी कंप्रियां गाटे में चल रही थी उन्हों भी परिस्तिती बदर रही है सरकार का ध्यान कोस्टल सर्विस से जुड़ी स्किल डेवलप्मेंट पर भी है एक अनुमान के मुताबिक अकेले सागर माला प्रोजेक्ट से आने वाले सबाय में एक करोड जितनी नई नौकरियों के हिंदुस्तान में अउसर पादा हो सकते हैं हम इस एप्रोज के साथ काम कर रहे हैं कि टांस्पोर्टेशन का पूरा फ्रिमबर आधुनिक और इंटिग्रेटेड हो हमारे देश में ट्रांस्पोर्ट नीतिया में जो असंतुलन था उसे भी दूर किया जा रहा है यह असंतुलन कितना जादा था वो आप इसी से समझ सकते हैं कि आज आदे के इतने वर्षों बाद भी हमारे यहां सिरफ पांच नेशनल वोटरवे थे वोटर ट्रांस्पोर्ट में इतना सस्ता होना और देश की नदियों का जल होने का बावजोद इसे नजर अंदाज कर दिया गया अब इस सरकार ने 106 नेशनल वोटरवे का गठन किया गया है और इस पर तेजी से काम चल रहा है इन नेशनल वोटरवे की कुल लंबाई 17,000 किलोमेटर से भी जादा है ये वोटरवे देश के ट्रांस्पोर्ट सेक्टर के और संतुलन को दूर करने में बहुत मददगार साबित होंगे हमारी सामूर्द्रिक संपदा हमारे ग्रामिड और समूदिर तट को एक नया आयाम दे सकती है हमारे मच्वारे भाई इस संपदा का पूरा इस्तमाल कर पाएं इसके लिए सरकार ने ब्लू रिवॉलुशन इस कीम को सुरू किया है उन्हें आधुनिक तक्निक का इस्तमाल करते हुए मचली पकडने और मचली पानन में वैल्यू एडिशन के बार में सिखाया जा रहा है हमारा माची मार भाईयो माटे ब्लू रिवॉल्शन स्टीम एमने लांभी बोट मले आधुनिक बोट मले दूर सुनी बार नोटिकल माईल थी पर अंदर जाए वदूमा वदू एमने कैच मले माचली मले आने पूरी ववस्ता अंदर होए हमारा माची मारो ओची मैने ते वदूरे कमाए एना माटे सरकारे ब्लू रिवॉलूशन स्कीम के अंतरगत आज मच्वारों को लॉंग लाइनर ट्रॉलर्स के लिए आर्थिक मदद देने का भी योजना बनाई है एक वेसल पर केंदर सरकार की तरफ से 40 लाख रुपए तक की सबसिड़ी दी जाएगी लॉंग लाइनर ट्रॉलर्स का न सिर्फ मच्वारों की जिंदगी आसान मनाएंगे बल्कि वो उनके कारोबार को भी नई आर्थिक मजबूती देंगे अभी जिस तरह के ट्रॉलर्स का इस्वाल किया जाता है वो कम पानी में मच्वली पकड़ी के काम आते हैं तक्निक के मामले में भी ये बहुत पुराने हैं रिष्की है इसलिए जमिल पुराने टॉलर्स को लेकर को वो समंदर जाते हैं तो अक्सर राफ्ता भश्रक जाते हैं उन्हें पता तक नहीं चलता कि भारत की समुद्री सिमा छोड़कर दूसरे देश की समुद्र सिमा में पहुँच गए हैं इसके बाद मच्वारों को कई तरह की दिखत उटानी पड़ती हैं तक्नीक का जादा से जादा इस्तमाल करके हम इन दिखतों को कम कर सकते हैं और इसलिए हमने ये लॉंग लाइनर ट्रॉलर्स की मदद से मच्वारे भाई समंदर में सही दिशा में दूर तक गहड़े पानी में बच्छली पकड़ने के लिए जा सके इसके लिए सरकार मदद करने की योजना बढ़ाई है आधुनिक लॉंग लाइनर ट्रॉनर्स अफाद दोनों बढ़ाएंगे साथियों देश में इंफ्रसेक्टर का विकास हमारी सबसे बड़ी प्रात्फिकताओं में से एक है पिसले तीन वर्सों में हाइवे रेलवे वाटरवे और एरवे पर जितना निवेश किया गया है उतना पहले इतने कम समय में कभी नहीं हु एर सर्विस को सुधाना जा रहा है छोटे-छोटे हवाई अड़ों का अधूनी करकिया जा रहा है कुछ हपते पहले ही अमदाबाद से मुंबई के बीच चलने वाली देश की पहली बुलेट ट्रिंड का भी काम सुरू किया जा चुका है यह सारे प्रयास देश को 21 सदी के ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम देने का आधार बनेंगे एक ऐसा ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम जो न्यू इंडिया की आउशकता हूं न्यू इंडिया की उमीदों के मताबिक होगा साथ्यों आज यहां गोगा से मैं फेरी के मात्यम से ही दहट तक जाऊंगा मेरे साथ मेरे कुछ नन्ने साथ ही कुछ दिव्यांग बच्चे भी होंगे उनके चहरे की खुछी ही मेरा पारिस्थामिक होगी मने गुजरां सरकारे पुजू का फेरी मा कोण आव से बगुवे मारा तो सो स्पेशल मेहमानों चे तमारे लिए जबापड़ से तेमने तुख आप दिव्यांग भाईयों बहनों चे परमात माई जे बालकोने कईन कई मुश्केली आपी छे ए मारा आजे स्पेशल गेस्ट चे अने एमने आजे हूं मारी साथे आप फेरी सर्विशनू घाटन मा जोड़े लेजेश दहेज लेजेश अने पाच्छी आप फेरी एमने आवीने मुकी पन जसे भावनगर ना बालको दिव्यांग जनों एमने मारी साथे लेजवां एपन मारे माटे एक गर्वनों विशाइश है भाईयों बच्पन से जिस कार्य का सपना देखा था वो पूरा होने के बाद मैंने कैसा अनुभव किया इसकी कल्पना शायद कोई नहीं कर सकता है बच्पन में जिस बात को सुना था और हो नहीं रहा था और जब अपने आँखों के सामने देख पा रहा हूं और खुद को उस काम के हिस्थेदार बनने का मोका मिला मैं समरता हूँ यह मेरे जीवन की बहुत दन्य पल है बैसे मैं अपना सवभाग्य मानता हूँ दहेज मैं जाऊंगा अपने अनुभव वहां बाटूंगा लेकिन मैं आज आप से आगरा करूंगा कि इस महत अपन काम में आप हमारे साथ जुड़िये और यह मानिए यह एक फेरी सर्वीश तो शुरू बात है यह पहला चरण है बाद में तो प्राइवेट कंपनियां आएगी डेर सारी फेरियां चलेगी कुरूज चलेंगे कुरूज टूरीजम डबलप होगा अरे सूरत के हमारे धनी लोग इसको हायर करके जन्मदीन मनाने के लिए भी समंदर में जाएंगे बहुत बड़ी विकास की संभावना है और इसलिए मैंने कहा गोगा का बाग यह फिर एक बार बदलने वाला है गोगा का बार फिर एक बार बदलनाहाएं और एक बार फिर आप सभी को गोगा देज-लोरो फेरी-सरभीच और सर्वत्म-डेयरी के कैटलफीड प्रांड के लिए मैं बहुत-बहुत बळाई देता हूँ आप सबको बहुत-बहुत धन्वाद देता हूँ और फड़ी एक वार तमने वदाने नुतन वर्शावी नंदान और खुब प्रगदी करो, खुब विकास निर्वी उचाईयों ने प्राप्त करो, खुब को बाबार फार तो प्रदानमंत्री नेजंदर मोदी घोगा से संबोधित करते हुए उन्हें ने कहा कि ये जो फेरी स सेवा है, वो पहला प्रोजेक्ट है, अपनी तरह का और एश्या महादिस का सबसे सुगम और सस्ता प्रोजेक्ट है, इससे लोगों को बहुत फायदा मिलेगा, 310 किलो मिटर की जो दूरी है, वो सिर्फ 31 किलो मिटर के में ये दूरी स्रिमट जाएगी और समय भी बचेगा और रोजाना माल ढुलाई को लेकर हो, या फिर यात्रियों को सफर करने को लेकर हो, इससे बहतर सुबधा नहीं हो सकता, इसमें दो तीन चीजें हैं, ये कि लोगों का समय बचेगा और इसके बाद रोजगार के अफसर पैदा होंगे, और राजस्यू की प्राप्ती भी हो पर आज प्रधानमति नयाद मोदी खुद भी इसमें सफर करेंगे और घोगा से जामनगर तक सफर करेंगे, उनके साथ 100 दिव्यांग बच्चे भी होंगे, 2012 में आधारशिला रखी गई थी, जो अब जाकर ये पूरा हुआ है, और ये अपने तरीक का एक अनुखा बहुत बड़ा असर हो सकता है, माल धुलाई को लेकर एक बहुत बड़ा असर हो सकता है, गुज्डात में विदानसभा चुनौग है और चुनौग को लेकर आज का जो दोरा था प्रधानमंत्री खा ये तीसरा दोरा है, एक मेहने के भीतर, और उन्होंने पूरे को यही संदेश दिया है कि यह मौका मिला है यह अच्छा अफसर है और गुजरात के दिकास को लेकर हमने सारे 6 करोड गुजरातियों का सपना पूरा किया है दक्षिन पूर्वेश्या का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जिसका आज घाटन किया जा रहा है तिन सक्ट डस किलो मिटर की दूरी दूरी नैस 31 किलो मिटर में अब सिमट जाएगी यानि समुद्र माग से ये दूरी टाइक की जाएगी और कापे दिनों से इस पर चर्चा हो रही थी लेकिन प्रधान मंत्री ने इसे पूरा किया है और आज इसका शुबारम होने जा रहा ह प्रदान मंत्री खुद ही इस सबसे पहले इसमें यात्रा करेंगे रोरो फेरी सिवा के प्रत्रम चरण की आज शुरुवात होने जा रही है तो गबर आपको फिर से बता दें कि विकास को लेकर उन्होंने तमाम बाते कही है किन सरकार के जितने भी योजनाएं हैं जो प्रोजेक्ट्स को लेकर गुजराती भाईयों को कहा कि जिस तरह से लगातार एक के बाद एक योजनाओं का शिरा न्यास किया जा रहा है जैसे हम काम कर रहे हैं उसमें गुजराती भाईयों को रोज़गार के अ सबसे बात हो गई है दक्षिनपूर्बेशिया का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है 310 किलोमेटर के जगह भस 31 किलोमेटर में यानि जो 7-8 घंटे लगते थे सफर करने में वह आप सिर्फ एक घंटे के अंदर आप सफर कर सकने हैं यह ऐसा प्रोजेक्ट है यानि कि जो आज शुबारं किया गया है फेरी सेवा और इसका असर सिर्फ गुजराती नहीं बलकि दिल्ली मुंबई पर भी पड़ेगा क्योंकि सबसे ज़्यादा माल जुलाए का जो काम है इस माध्यम से किया जाएगा एक बहुती एंबात उधानमत्री ने कही कि गुजरात एक ऐसे संटर पर है जहां किसी भी देश आप जा सकते हैं समुद्री मार्क से और बहुती सुगम और सस्त्या दर में आप जा सकते हैं